गर्मी की छुट्टियों के बाद स्कूल जाने का पहला दिन। प्रिया स्कूल जाने के लिए तैयार होकर नाश्ते की टेबल के सामने कुर्सी पर बैठी हुई है। टेबल पर उसके सामने कटोरी में दलिया रखा है और गिलास में दूध है। टेबल पर अखबार भी खुला है और उसकी मम्मी टेबल के पास खड़ी हैं। प्रिया की नज़र अखबार में सुगम्यता शब्द पर पड़ती है और वह कहती है,
मम्मी मम्मी सुगम्यता क्या है?
मम्मी कहती हैं।
सुगम्यता का अर्थ है आसानी से पहुँचने या प्राप्त करने में सक्षम होना। इससे चीज़ों को आसानी से प्रयोग में लाने या करने में मदद मिलती है। हम्म, जैसे दादी जी कान की मशीन की मदद से अच्छी तरह सुन पाती हैं। टीवी पर समाचारों के समय तुमने देखा होगा कि एक छोटी सी खिड़की में कोई महिला या पुरुष बोले जा रहे समाचारों को संकेतों से बताते हैं। इससे उन व्यक्तियों को मदद मिलती है जो सुन नहीं सकते। बिल्कुल वैसे ही जैसे ऊपर नीचे आने जाने के लिए दादाजी को लिफ्ट से मदद मिलती है। ऐसी छोटी-छोटी बातों से हमारे आसपास का वातावरण सुगम्य बनता है।
इसके साथ ही चित्र में दिखाई दे रही हैं कान की मशीन लगाए हुए दादी जी, जिनके हाथ में टीवी का रिमोट है। साथ में एक और चित्र है जिसमें ऊपर एक छोटी सी खिड़की में एक महिला सांकेतिक भाषा का उपयोग कर रही है और समाचार वाचक समाचार पढ़ रहे हैं। इसके साथ ही एक और चित्र भी है जिसमें दादाजी लिफ्ट का प्रयोग करते हुए दिखाई दे रहे हैं।